Audio Jungle.
नमस्कार। NEWS20BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां जिला का सरायरंजन बाजार देर शाम को एक बार फिर गोलियों की तरतराहट से गूंज उठा, जहां बेखौफ बदमाशों ने सरायरंजन कॉलेज से लेकर सरायरंजन बाजार तक जमकर गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया। बदमाशों के आतंक व गोलीबारी की घटना से दहशत में आए स्थानीय व्यवसायी अपनी अपनी दुकान बंद कर भागना शुरू कर दिए। इस दौरान सरायरंजन बाजार में खरीदारी करने आए ग्राहक भी अपना अपना सामान दुकान पर ही छोड़कर भागने लगे। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही सरायरंजन पुलिस घटनास्थल पर पहुंच मामले की पड़ताल में जुट गई है। घटना के संबंध में सूत्रों का बताना है कि सरायरंजन थाना क्षेत्र के एक शराब माफिया का सहकर्मी झखड़ा गांव की तरफ से मोटरसाइकिल से सरायरंजन बाजार की ओर आ रहा था। इसी दौरान शराब माफिया के सहकर्मी के तेज गति मोटरसाइकिल की चपेट में आकर झखड़ा गांव का दो युवक घायल हो गया, जिसे स्थानीय लोगों ने इलाज के लिए एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराया तथा मोटरसाइकिल सवार युवक को रोक लिया, जिसकी जानकारी बाइक सवार युवक ने शराब माफिया को दी। जानकारी मिलते ही वह शराब माफिया अपने दर्जनों लोगों के साथ झखड़ा गांव दुर्घटना स्थल पर जा पहुंचा, जहां किसी बात को लेकर झखड़ा गांव के लोगों से कहासुनी हो गई, जिसके बाद वह शराब माफिया अपने साथियों के साथ वापस अपने घर की ओर प्रस्थान कर गया तथा इसी दौरान ही वे सरायरंजन कॉलेज के पास से अंधाधुंध गोलियां चलाना शुरू कर दिया और सरायरंजन बाजार तक गोलियां चलाता रहा। सरायरंजन बाजार स्थित चौराहा पर पहुंचने के बाद बदमाशों ने स्थानीय दुकानदारों को पिस्टल के बल पर दुकानें बंद करवा दिया, जिसके बाद सभी दुकानदारों में भय का माहौल व्याप्त है। सूत्रों का बताना है कि इस दौरान बदमाशों ने पुलिस की उपस्थिति में गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया है तथा रोकने पर बदमाशों ने स्थानीय सरायरंजन पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी की है। हालांकि स्थानीय पुलिस गोलीबारी की घटना व धक्का मुक्की की घटना से इनकार कर रही है। आपको बता दें कि उक्त शराब माफिया ने विगत वर्ष भी सरायरंजन पुलिस तथा उत्पाद विभाग पटना की टीम पर उस वक्त गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया था, जिस वक्त वे शराब माफिया अपने साथियों के साथ शराब की एक बड़ी खेप उतार रहा था और पुलिस छापामारी करने पहुंच गई थी। हालांकि उस घटना में गोलीबारी करने वाले एक बदमाश को सरायरंजन पुलिस ने ताजपुर पुलिस के सहयोग से ताजपुर थाना क्षेत्र के बसी गांव से देशी पिस्टल व गोलियों के साथ गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। अब फिर से इस घटना के बाद स्थानीय व्यवसायियों की नजर जिला पुलिस कप्तान पर जा टिकी है। स्थानीय व्यवसायियों ने नाम नहीं छापने के शर्त पर बताया कि इस शराब माफिया पर अब केवल जिला पुलिस अधीक्षक ही नकेल कस सकते हैं, क्योंकि इसका यह अवैध कारोबार बिहार के कई जिलों सहित सीमावर्ती राज्यों तक भी फैल चुका है। खबर लिखे जाने तक सरायरंजन पुलिस, ताजपुर पुलिस व हलाई पुलिस सरायरंजन थाना क्षेत्र के विभिन्न स्थानों पर अभी तक कैंप कर रही है। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।